शुक्रिया। सुनील साजन जी, मध्य प्रदेश का चुनाव आपकी पार्टी अकेले जा रही लड़ने या फिर गठबंधन में जा रहे हैं आप?
जी देखिए ब्रजेश जी, मुझे लगता है पाँचों राज्यों के तारीखें आ गई हैं। Samajwadi party लगातार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान पिछली बार भी लड़े थे, मध्य प्रदेश तो हम लोग पिछली बार जीते थे, कई सीटों पे बहुत अच्छा चुनाव लड़े थे। जहाँ पर इन तीनों राज्यों में Samajwadi party को लगेगा कि भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस नहीं हरा पा रही है, वहाँ हम मजबूती के साथ bjp को हराने के लिए लड़ रहे हैं और कांग्रेस की मदद के लिए लड़ रहे हैं, क्योंकि हमारा असली मकसद भाजपा को हराना है। अभी आप bjp के प्रवक्ता से पूछ रहे थे और उन्होंने कई बार इस बात को जोर देके कहा कि ये कार्यकर्ता बेस पार्टी है, bjp कार्यकर्ता बेस पार्टी नहीं बची है, गुजरात बेस पार्टी बची है। यही भारतीय जनता पार्टी के लोग बताते हैं, प्रधानमंत्री जी का चेहरा बताइए आप लोग, हम आज कह रहे हैं आप मध्य प्रदेश में बताइए मुख्यमंत्री का चेहरा, राजस्थान में बताइए मुख्यमंत्री का चेहरा, छत्तीसगढ़ में बताइए मुख्यमंत्री का चेहरा। भाजपा भाजपा से लड़ रही है इन राज्यों में, हम लोग तो भाजपा का सफाया करने जा रहे हैं और सिर्फ इन्हीं राज्यों में भाजपा भाजपा से नहीं लड़ रही। अभी सम्मानित पत्रकार साथी ने कहा कि मोदी जी और अमित शाह जी ने घुटने टेक दिए हैं मध्य प्रदेश में और घुटने ही टेक दिए हैं राजस्थान में। आप UTTAR Pradesh की स्थिति देखिए, जो yogi adityanath जी की सरकार पहली थी उस वो दिल्ली से चल रही थी। अब UTTAR Pradesh में दिल्ली वाले दो लोगों को मंत्री बनवाना चाह रहे हैं, लेकिन योगी जी मंत्री नहीं बना रहे हैं। तो यहां पर भी घुटने पर ही है दिल्ली नेतृत्व।
सर ये तो सर्टिफिकेट दे रहे हो आप योगी जी को। सर
नहीं नहीं नहीं, सर्टिफिकेट नहीं दे रहे हैं, हम ये बता रहे हैं कि इनमें आपस में लड़ाई चल रही है। और ये कह रहे थे ये कार्यकर्ताओं की पार्टी, यहां कोई नेता नहीं, एक अकेला सब पे भारी, किसने कहा था? और लोकसभा में कहा। यही नारा तानाशाही का है और मुझे लगता है इसी नारे के तहत भारतीय जनता पार्टी के जो आ, आ, बहुत से नेता हैं वो मोदी जी और अमित शाह जी के खिलाफ।
सुनील जी, क्या कारण है कि कांग्रेस आपको टिकट देने के लिए मध्य प्रदेश में तैयार नहीं है, आपके साथ कोई सहमति नहीं बना रही है?
लेकिन हमें खैर उस झगड़े में नहीं पड़ना है।
क्या ये फार्मूला बाद में आप किसी अन्य राज्य में या आगामी चुनाव में आप इंप्लीमेंट करेंगे फिर UTTAR Pradesh में भी?
नहीं, देखिए, मुझे लगता है आज चुनाव की तारीखें आ गई हैं, क्योंकि कांग्रेस वहां बड़ी पार्टी है।
वहां कांग्रेस को देना है। हमारे नेता अगर UTTAR PRADEsh में कह रहे हैं कि UTTAR PRADEsh में हम देंगे, तो स्वाभाविक है उन राज्यों में कांग्रेस को देना है। तब तो ये तो कांग्रेस तय करेगी कि कांग्रेस को देना है कि नहीं देना है। भाई हमें तो भाजपा को हराने के लिए चुनाव लड़ना है।
अगर वहां चुनाव तो घोषित हो गए हैं, आपको टिकट अभी तक कंफर्म नहीं है कि कहाँ देंगे कहाँ नहीं देंगे, तो क्या फिर वही वाला फार्मूला आप भी तो लगाएंगे ना UTTAR PRADEsh में जब लोकसभा का चुनाव आएगा? यही तो सवाल किया था आपसे।
हाँ तो स्वाभाविक है ना। अरे इसमें क्या है भाई, प्रतिनिधित्व का है। अगर हमें UTTAR PRADEsh में लगेगा किन सीटों पर कांग्रेस चुनाव भाजपा को हरा सकती है, वही सीट तो देंगे।
हम्म। अच्छा, वो डिसाइड आप करोगे कि कांग्रेस को कौन सी सीट दो?
भाई अगर राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस डिसाइड कर रही है तो UTTAR PRADEsh में कौन करेगा?
यही सुनना था सर। प्रतिक्रिया सुनी और bjp और अपने सहयोगी दल की भी सुनी।